हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल एडसेंस पिन के बारे में। जब हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाता है और उसके बाद हम गूगल एडसेंस पिन अप्लाई करते हैं और आने के बाद हमें ये किस प्रकार से वेरीफाई करना है, इसके जो सिक्स डिजिट कोड हैं वो हमें गूगल एडसेंस जो अकाउंट है हमारा उसके अंदर जो है वेरीफाई किस प्रकार से करना है उसी के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनूप कुमार, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow. So guys, video start करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस प्रकार से पोस्ट आई है मेरे पास और यहाँ पे लोगो है गूगल एडसेंस पिन का और यहाँ से हमें इसे अनलॉक कर लेना है। बैक साइड में इसका एड्रेस जो हम देते हैं वो एड्रेस है वहाँ पे लिखा हुआ है और उसी एड्रेस पे ये हमें मिल जाता है। इसका कोई चार्ज नहीं लगता और ये हम जो एड्रेस देते हैं उसी एड्रेस पे पहुँच जाता है। एड्रेस हमें करेक्ट और ध्यान से देना चाहिए क्योंकि अगर एड्रेस अगर गलत हो जाता है तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पे इसे जो है हम अनलॉक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो है इसे सील ब्रेक कर दिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास आ चुके हैं सिक्स डिजिट कोड यहाँ पे, और यहीं पे आपको मिलेंगे आपके जो सिक्स डिजिट कोड होंगे। और यहाँ पे आपके इधर की साइड आपको मिल जाते हैं स्टेप बाय स्टेप कि आपको किस प्रकार से ये वेरीफाई करना है आपके गूगल एडसेंस अकाउंट में। तो यहाँ पे ये स्टेप बाय स्टेप बताया भी गया है और इसी के अंदर से आप देखकर इजीली आप जो है ये वेरिफिकेशन कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको वीडियो में भी बताने वाला हूँ कि आपको ये किस प्रकार से वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे ये यहाँ पे फोर्थ स्टेप दिए गए हैं और फोर्थ स्टेप में अलग-अलग स्टेप्स में आपको बताया गया है कि क्या-क्या आपको करने हैं और यहाँ पे सिक्स डिजिट का कोड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैक साइड में एड्रेस है, एड्रेस मैंने हाइड करके रखे हैं। तो यहाँ पे अब हम अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पर ले चलते हैं आपको और बता देते हैं कि किस प्रकार से आपको भी एडसेंस पिन आने के बाद वेरीफाई आपको किस प्रकार से करना है। तो चलिए मैं आपको मोबाइल के स्क्रीन पर ले चलता हूँ। ये सिक्स डिजिट कोड आपको डालना कहाँ है। तो मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं और गूगल क्रोम ब्राउज़र जो है इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें गूगल एडसेंस अकाउंट जो है लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे डेस्कटॉप साइड ओपन कर लेते हैं। अगर कंप्यूटर में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर मोबाइल में कर रहे हो तो आपको डेस्कटॉप साइड ऑन कर लेनी है। देन यहाँ पे आपको गूगल एडसेंस आपको जो है लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ एडसेंस अकाउंट। यहाँ पे आपको इसे जो है लॉगिन कर लेना है। सो गाइज, उसके बाद आपके सामने आपका जो गूगल एडसेंस अकाउंट होगा वो लॉगिन हो जाएगा। और स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे जो होम स्क्रीन है गूगल एडसेंस अकाउंट की, वहीं पे आपको डालना है। जो स्टेप फोर्थ स्टेप उसके अंदर दिए हैं वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और यहाँ पे भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे आपको जूम करना है थोड़ा सा और होम स्क्रीन के नीचे की साइड आप देखते हो टू डू यहाँ पे लिखा हुआ है और वेरीफाई योर बिलिंग एड्रेस का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। होम स्क्रीन पर बैलेंस जहाँ पे दिखाया जाता है उसी के नीचे आपको मिल जाता है वेरीफाई योर बिलिंग एड्रेस। और ये दो या चार वीक तक आप तक पहुँच जाता है, यहाँ पे बताया भी गया है इस प्रकार से।
और यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन है, वेरीफाई पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, वेरीफाई क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डालना है ये वेरिफिकेशन जो जो सिक्स डिजिट का कोड है ये यहाँ पे आपको डालना है। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप पिन डाल रहे हो, आपको बड़े ध्यान से आपको ये डालना है। आप अगर तीन बार ये चीज़ गलत कर देते हो तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो इसीलिए आपको जो है बड़े ही ध्यान से डालना है जो आपका कोड है। तो यहाँ पे मैं कोड डाल देता हूँ। एक चीज़ और साथ ही मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने जो गूगल एडसेंस पिन जो है अप्लाई की है, एक बार नहीं आया, दूसरी बार आपने अप्लाई किया, दूसरी बार भी नहीं आया, तीसरी बार आपने अप्लाई किया तो भी नहीं आया, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप जो है अगर ईमेल से अगर करते हो तो ईमेल से भी वो वेरिफिकेशन कर लेते हैं, जो जो पिन है ईमेल से भी वेरिफिकेशन कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पिन अगर आपके पास आ जाती है तो यहाँ पे आपको डालना है ये कोड। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोड मैंने सिक्स डिजिट का डाला और यहाँ पे your billing address has been verified यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे ऑप्शन जो था वेरीफाई का वो हट चुका है। और ऊपर की साइड अगर आप देखते हो यहाँ पे होल्ड पेमेंट का ऑप्शन है। होल्ड इसीलिए है कि हमने जो है पिन वेरीफाई नहीं की। और एक चीज़ और है कि हमने जो अपना जो हमारा अदर अकाउंट है कि यहाँ से हमारी जो पेमेंट है वो दूसरे अकाउंट में किस अकाउंट में जानी चाहिए, वो मैंने अकाउंट इसमें ऐड नहीं किया। तो यहाँ पे होल्ड पेमेंट का ऑप्शन है। अगर आप अकाउंट ऐड कर देते हो, वेरीफाई अगर पिन वेरीफाई नहीं हुई तो भी होल्ड पेमेंट का ऑप्शन रहेगा। तो यहाँ पे मैंने बैंक अकाउंट नहीं डाला तो इसलिए होल्ड पेमेंट का ऑप्शन है। तो बैंक अकाउंट आपको किस प्रकार से डालना है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। आज की वीडियो में यहीं पर खत्म करते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।